जब सूचना मंत्रालय को पता चला कि नई फिल्म का नाम Mother इंडिया है, उन्होंने रिव्यू करने के लिए डायरेक्टर से स्क्रिप्ट मांगी, क्योंकि उन्हें डर था कि यह कहीं भारत की संस्कृति पर हमला करने वाली किताब Mother इंडिया पर निर्धारित ना हो। Katherine Mayo ने 1927 में Mother इंडिया शीर्षक की एक पुस्तक लिखी थी, जिसमें उन्होंने भारतीय समाज, धर्म और संस्कृति पर हमला किया था। ब्रिटिश शासन से स्वतंत्रता की मांग करते भारतीयों के खिलाफ लिखी गई इस पुस्तक में भारत की महिलाओं, अछूतों और जानवरों के साथ व्यवहार, गंदगी और राष्ट्रवादी राजनेताओं के चरित्र की ओर इशारा किया गया था। इस पुस्तक ने पूरे भारत में आक्रोश पैदा किया और उनके पुतले सहित किताबों को जला दिया गया। महात्मा गांधी ने इसकी आलोचना करते हुए कहा था, यह देश के नालों को खोलने और उनकी जांच करने के एकमात्र उद्देश्य भेजी गई। यह नाली निरीक्षक की रिपोर्ट थी। अमेरिकी लोग भारत को वैसा ही समझने लगे जैसा मायो की किताब ने कहा। इसके विरोध में 50 से ज्यादा किताबें और पैम्फलेट लिखे गए, जिससे मायो की भारतीय समाज के बारे में गलत धारणा को प्रकाशित किया जा सके। उन्नीस सौ बावन में Mehboob Khan के मन में फिल्म के शीर्षक का विचार आ गया था। 1955 में उन्होंने दो पेज के पत्र के साथ स्क्रिप्ट भेजी, जिसमें उन्होंने कहा, हमारी फिल्म Mother इंडिया और मेयो की किताब को लेकर काफी गलतफहमी रहती है। न केवल दोनों असंगत है, बल्कि पूरी तरह से अलग और वास्तव में विपरीत है। हमने जानबूझकर अपनी फिल्म का नाम Mother इंडिया रखा है। इस फिल्म के लिए एक चुनौती के रूप में लोगों के दिमाग में मिस मयो की किताब के घिनौने काम को निकालने की कोशिश में। लेकिन Mother इंडिया एक पूरी तरह से ओरिजिनल कहानी नहीं है। Mother इंडिया Mehboob Khan की एक पुरानी फिल्म की रीमेक है। Mehboob Khan अपनी पिछली फिल्म में अमेरिकी कहानी द गुड अर्थ और द मदर से प्रेरित थी। द मदर एक चीनी महिला की कहानी थी, जिसमें उनके पति द्वारा त्याग दिए जाने के बाद वह संघर्ष करती हैं। साहूकार से परेशानी, जमीन पर मेहनत करना और कठिनाई से बच्चों का पालन पोषण करना, इन सब बातों के लिए उसे काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इनसे प्रेरित होकर Mehboob Khan ने पहले 1940 में औरत फिल्म बनाई। औरत का रीमेक करते समय Mehboob Khan ने मदर और आवर डेली ब्रेड से भी प्रेरणा ली। औरत के स्क्रिप्टिंग और डायलॉग को वजाहत मिर्जा ने तैयार किया था। मिर्जा ने ही भारत के स्क्रिप्ट को रीराइट कर Mother इंडिया की स्क्रिप्ट लिखी। मिर्जा को इसके बाद मुगल आजम गंगा जमुना के लिए Filmfare best dialogue award मिला था। मायो की किताब के खिलाफ जाने के लिए Mother इंडिया की पटकथा को मिर्जा ने लिखा कि औरत फिल्म में जो नारी शक्ति और देशभक्ति का प्रदर्शन हो रहा था, वह और निखर के Mother इंडिया में बाहर आया। अब अगला बड़ा सवाल आया कि फिल्म में कास्ट किसको किया जाए। Nargis तो राधा की भूमिका के लिए पहली पसंद थी, लेकिन बिरजू के रोल के लिए Mehboob Khan हॉलीवुड के स्टार साबू दस्तगीर को लेना चाहते थे।
वे भारतीय तो थे ही और लॉस एंजल्स से मुंबई के होटल में आ भी गए, मगर बात नहीं बन पाई क्योंकि शूटिंग में देरी और अन्य बाधाओं के चलते दस्तगीर के लिए वर्क परमिट लेना कठिन साबित हुआ। फिर दिलीप कुमार ने बिरजू के रोल में दिलचस्पी दिखाई और खान मान भी गए। दिलीप कुमार ने दूसरे रोल शामू को करने के लिए भी हाँ कर दी थी। हालांकि बात फिर नहीं बनी। Nargis ने एतराज जताया, वो बहुत सारी रोमांस फिल्में दिलीप कुमार के साथ कर चुकी हैं, अब माँ बेटे का रोल सही कदम नहीं होगा। इस मुसीबत में कॉमेडियन मुकरी ने एक ऐसे सितारे से खान की भेंट कराई जिसने सिर्फ एक फिल्म में काम किया था, Sunil Dutt से यहाँ बात बन गई। लेकिन अब बिरजू के बचपन के रोल का क्या? उस समय उन्हें कोई नहीं जानता था, लेकिन फिर भी मुंबई में स्लम से साजिद खान को सात सौ पचास रुपये की सैलरी में लिया गया। बाद में Mehboob Khan ने साजिद खान को गोद लेने का फैसला किया। प्रमुख फोटोग्राफी शुरू होने से पहले Nargis और Raj Kumar ने खेतों की जुताई, कटाई, बुआई और कपास चुनने जैसी खेती की प्रथाओं से खुद को परिचित किया। लेकिन फिल्म के सेट पर एक हादसा हुआ जिसमें प्रमुख किरदारों की जिंदगी हमेशा के लिए बदल गई। फिल्म के एक दृश्य में राधा अपने डाकू बेटे बिरजू की तलाश में जलते हुए घास के ढेरों के बीच दौड़ती है। बिरजू वहां छिपा हुआ था। आग का दृश्य गुजरात के सूरत के उमरा इलाके में फिल्माया गया। घास की गांठें जलाने से Nargis और दत्त ने अग्नि दृश्य में बिना डबल के अभिनय किया। एक मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को जब हवा की दिशा बदल गई तब आग नियंत्रण से बाहर हो गई और इसमें Nargis फंस गई और Sunil Dutt ने बचाया, जो बिरजू का रोल निभा रहे थे, जिसमें तुरंत एक कंबल उठाया, अंदर कूदे, उन्हें बचा लिया। शूटिंग अस्थायी रूप से रोक दी गई क्योंकि दोनों को चोटें लगी थी। जलने के कारण दत्त को अस्पताल में भर्ती कराया गया। खान के घर पर Nargis ने उनकी देखभाल में मदद की थी। उस समय की एक लोकप्रिय अभिनेत्री Nargis को दत्त से प्यार हो गया। दत्त अपने फिल्मी करियर के शुरुआती दौर में ही थे और उनको फिल्म में Nargis के बेटे की भूमिका निभानी थी। Nargis फिल्म के तुरंत बाद ही शादी करना चाहती थी, लेकिन खान ने विरोध किया। ऑन स्क्रीन मां बेटे की असल जिंदगी में शादी फिल्म के लिए विनाशकारी हो सकती है। अपने रिश्ते के कारण Nargis को एक दृश्य करने में भी कठिनाई हुई, जहां उन्हें दत्त को लाठी से पीटना था। उनकी शादी अंत में ग्यारह मार्च उन्नीस सौ अंठावन को हो गई। शादी के बाद रिटायरमेंट से पहले यह उनकी आखिरी प्रमुख फिल्म मानी जाती है। फिल्म की शूटिंग के दौरान वे सिर्फ छब्बीस साल की थीं। फिर भी उन्होंने एक नई पत्नी, सिंगल मदर और बूढ़ी मां का रोल निभाया। Nargis और Mehboob Khan को कई पुरस्कार और नामांकन प्राप्त हुए। Nargis ने उन्नीस सौ अंठावन में फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता।
और Karlovy Vary international film festival में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय बनी। Mother इंडिया ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार जीता और खान के लिए सर्वश्रेष्ठ निर्देशक, फरीदून ईरानी के लिए सर्वश्रेष्ठ सिनेमेटोग्राफर और आर कौशिक के लिए सर्वश्रेष्ठ ध्वनि सहित कई अन्य फिल्म पुरस्कार प्राप्त किए। उन्नीस सौ अंठावन में Academy Award for best foreign language film की पांच नामांकन में से चुना गया।
Three, Mother India, Mehboob Productions, India.
यह भारत की पहली अकादमी पुरस्कार के लिए भेजी गई फिल्म थी। खान ने 120 मिनट का इंटरनेशनल वर्जन बनाया, जिसमें उन्होंने अंग्रेजी सबटाइटल दिए और अपना प्रोडक्शन लोगो हटा दिया, जिसमें कम्युनिस्ट लोगों की चाप, हमर और सिक्कल थे, ताकि अकादमी को वो खुश कर सके। 120 मिनट का संस्करण बाद में कोलंबिया Pictures द्वारा अमेरिका और ब्रिटेन में दिखाया गया था। फिल्म अकादमी पुरस्कार जीतने के करीब पहुंची, लेकिन फेडरिको फेलिनी ने नाइट ऑफ कैबीरिया से एक वोट से हार गई। खान पुरस्कार न जीत पाने से बेहद निराश थे। दशकों बाद Sunil Dutt ने याद करते हुए कहा, उन्होंने अन्य फिल्में देखी थी और उनका मानना था कि Mother इंडिया उनसे कहीं बेहतर फिल्म थी। उस समय के हिसाब से यह फिल्म सबसे ज्यादा खर्चीली मूवी में आती है। फिल्म की शुरुआत में उन्होंने 25 लाख का बजट लिया था और शूटिंग, स्क्रिप्ट और कलाकारों को अंतिम रूप देने से पहले ही शुरू कर दिया। 1955 में उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में बड़ी बाढ़ आई। सिनेमेटोग्राफर फरीदून ईरानी ने सामान्य बाढ़ दृश्यों की शूटिंग के लिए बाढ़ प्रभावित जिलों की यात्रा की। बाहरी सत्रों और कलाकारों और चालक दल के वेतन के कारण अंत तक बजट 35 लाख रुपए से बढ़कर 60 लाख पहुंच गया था।
मतवाला जिया डोले पिया झूमे।
उमरिया घटती जाए।
रे सांवरिया आए हैं तो जीना ही पड़ेगा, ना घर अपना छोड़ के घूंघट नहीं खोलूंगी सैया।
होए दुख भरे दिन बीते रे भैया, बीते रे भैया। ना मैं शैतान हूँ।
गाड़ी वाले गाड़ी धीरे हाँ, होली आई रे कन्हाई रंग छलके लाल आजा।
साउंड ट्रैक में 12 गाने शामिल हैं और इसमें Mohammad Rafi, Shamshad Begum, Lata Mangeshkar और Manna Dey ने अपनी आवाज़ दी। मेरा यह वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो कृपया सब्सक्राइब, लाइक करना और बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर कुछ नए फिल्मी जानकारी के साथ आऊँगा। नमस्कार।